नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ निम्मी सिन्हा और नजर डालेंगे आज की खबरों पर। कांग्रेस से इस्तीफा दे चुके जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम Ghulam Nabi Azad ने एक बार फिर साफ कर दिया कि वे बीजेपी में शामिल नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि उनका बीजेपी में शामिल होने का कोई इरादा नहीं है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि वे अपनी खुद की पार्टी का गठन करेंगे और जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में उतरेंगे। जानकारी के मुताबिक कांग्रेस नेताओं द्वारा बीजेपी से गठबंधन के कयासों को Ghulam Nabi Azad ने मूर्खतापूर्ण विचार बताया। Ghulam Nabi Azad ने कहा कि एक कश्मीरी बीजेपी में कैसे शामिल हो सकता है। उन्होंने कहा कि मुझे ऐसे कयासों से घृणा है। और बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी अपने बयानों को लेकर अक्सर चर्चा में बने रहते हैं, लेकिन बीजेपी संसदीय बोर्ड से बाहर किए जाने के बाद से उनके ऐसे बयानों से नाराजगी के कयास तक लगाए जाने लगे हैं। हाल ही में एक नितिन गडकरी का बयान फिर चर्चा में है। अब उन्होंने कहा कि किसी को कभी भी इस्तेमाल करना और फेंकना नहीं चाहिए। अगर आपने एक बार किसी का हाथ थामा है तो फिर अच्छे दिन हो या बुरे दिन उसे लगातार थामे रखें। वहीं दिल्ली में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के बीच तनातनी जारी है। सोमवार को बीजेपी ने सीवीसी रिपोर्ट का हवाला देते हुए आप पर आरोप लगाया है। बीजेपी ने कहा है कि दिल्ली में शिक्षा घोटाला हुआ है। साथ ही केजरीवाल सरकार से पूछा कि जब 2400 क्लासरूम की जरूरत थी तो 7180 क्लासरूम क्यों बनवाए गए। इतना ही नहीं, टेंडर की कीमत भी 90% तक बढ़ाई गई है। बीजेपी ने मांग की कि सीएम अरविंद केजरीवाल विधानसभा सत्र में सभी सवालों के जवाब दें। बीजेपी नेता गौरव भाटिया ने कहा कि दिल्ली सरकार के स्कूलों में कक्षाओं के निर्माण पर सीवीसी की जांच रिपोर्ट पर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कोई कार्रवाई नहीं की है। इसके साथ ही बीजेपी ने कहा कि स्कूलों में बच्चों के शौचालय को क्लासरूम के तौर पर गिना गया है। इसके साथ ही 1315 करोड़ रुपए के खर्च का हिसाब मांगते हुए कहा कि इतने पैसे कैसे खर्च किए गए। खबर छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ के स्वास्थ्य मंत्री डाली। वहीं इस वीडियो को साझा करते हुए बीजेपी ने सरकार पर वित्तीय कुप्रबंधन का आरोप लगाते हुए तंज कसा और सीएम भूपेश बघेल को मिस्टर बंटाधार बता डाला। दरअसल वीडियो में सिंह देव को यह कहते हुए सुना जा सकता है कि प्रदर्शनकारी कर्मचारियों के भत्तों में वृद्धि करने के लिए सरकार की औकात नहीं है, क्योंकि वह उन्हें पहले ही चालीस हजार करोड़ रुपए दे चुकी है। उधर आलोचना होने पर सिंह देव ने शब्द चुनने में गलती बताते हुए इसके लिए खेद व्यक्त किया और कहा कि बीजेपी को छत्तीसगढ़ सरकार के साथ सहयोग करना चाहिए।
और केंद्र सरकार से लोगों के हित में राज्य को बकाया राशि जारी करने के लिए कहना चाहिए। खबरें खेल जगत की। हॉकी के दिग्गज खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद की आज 117वीं जयंती है, जिसे हर साल 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये दिन हॉकी के दिग्गज खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन के मौके पर उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए मनाया जाता है। बता दें कि हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले भारत के महान हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद सिंह का जन्म 29 अगस्त 1905 के प्रयागराज यूपी में हुआ था। अपनी बुनियादी शिक्षा प्राप्त करने के बाद उन्होंने 1922 में एक सैनिक के रूप में भारतीय सेना की सेवा की और हॉकी में भी खूब नाम कमाया। फिलहाल के लिए इतना ही, फिर हो गया आपसे मुलाकात, दीजिए इजाजत, नमस्कार।